देश का हर दूसरा आदमी ट्रेन में सफर करता है। यानि कि ये कोच मौझूदा 3rd AC और स्लीपर क्लास के डिबों के बीच की श्रेनी में आएंगे। रेल मंत्राले ने इसके डिजाइन पर भी काम किया है और इसे स्लीपर क्लास से बिलकुल अलग बनाया है। यात्रियों को कोई असोविधा ना हो इसके लिए रेलवे ने नए कोच में पहला हाई वोल्टेज इलेक्ट्रिक स्विच गेर को कोच के भीतर से हटा कर ट्रेन के निचले हिस्से में लगाया है। जिससे कोच में 11 अतिरिक्त सीटे लगाने में आसारी भी हो गई। लेकिन 3-tier AC Economy क्लास का मतलब क्या हुआ वो भी आपको बता देते हैं। मौजूदा ट्रेनों के AC डिब्ब को 1st AC, 2nd AC और 3rd AC के 3 क्लास में विभाजित किया गया था। लेकिन अब एक चौथा क्लास भी होगा जिसे 3-tier AC Economy क्लास कहा जाएगा। अब आपके जहन में सवाल होगा कि 3rd AC और 3rd AC Economy क्लास में अंतर क्या होगा। तो आपको बता दें कि ये दोनों के बीच में प्रमुक अंतर ये है कि 3rd AC में अभी बहतर बर्थ होती है। जबकि 3rd AC Economy क्लास में 83 बर्थ होगी यानि इसमें 11 बर्थ जादा होगी। इससे रेलवे की प्रती कोच आमदनी बढ़ेगी हाला कि 3rd AC का किराया पहले से बढ़ होगी। हाला कि इससे रेलवे भाग को खूब मुनाफ़ा होने वाला है। 3rd AC Economy क्लास के कोच बिलकुल अलहिदा होंगे। फिलाल रेलवे की कपूर तला इस्तेत रेल कोच फैक्टरी में इसके कोच बन रहे हैं। कोचों की पहली खेप तयार हो चुकी है। साथ ही 3rd AC Economy क्ल को यात्रियों के लिए पट्री पलाने से पहले इसका परिक्षण Research, Design and Standard Organization करता है। रेल कोच फैक्टरी का पूर थला से बने पहले 3rd Economy क्लास कोच को भी परिक्षण के लिए लकनों भीजा जाएगा। रेलवे का दावा है कि ये कोच विश्व में सब से सस्ते AC यात्री किर से AC डक्ट दिया गया है जैसे हवाई यात्रा करने वालों के पास होता है जिसे यात्री अपनी सुविधा से AC को खोल सकते हैं या बंद कर सकते हैं। इस कोच की लाइटिंग को बहतर किया गया है दिवारे और इंटीरियर भी काफी बहतर बनाई गई हैं।